question number 15 है आपके सामने इसमें क्या दिया a swimmer swims from a point A against the current for five minute and then swim backward in favor of the current for next five minute and comes to the point B if AB is 100 meter then the speed of current देखिए हुआ क्या है एक point A है यहां से swimmer गया इस direction में यहां तक गया और यहां से यह point C मान लेता हूँ और यहां से फिर आया बापस फिर आया बापस तो यह point कुछ point तक आया यह point है B अपनको दिया है यह difference किता है 100 meter ठीक है अब पहले case की बात करें यहां पर तो यहां पर क्या हुआ है कि point गया क्या अगेंस the current मतलब upstream गया upstream गया तो upstream में speed क्या हो जाएगी x-y ठीक हो कित्ती देर तक गया time क्या है तो time है 5 minutes ठीक है यह total distance इसने यहां पर travel किया और दूसरे case की बात करना है दूसरे case में क्या हुआ है यह downstream मतलब x plus y वो कित्ते देर तक तो management अब दोनों का difference अपने को दिया है मतलब x plus y x plus y multiply by 5 minus x minus y multiply by 5 यह अपन को दिया है कित्ता hundred अच्छा इसको यहां से समझ में नहीं आ रहा चलो एक क्यूशन नों बता जाता हूँ इस distance को मान लिए हम मैंने a और यह पूरे distance को अगर मैं मान लूब b ठीक है तो b minus a है अपने पास कित्ता hundred यह तो सब को पता है और b की value क्या है b की value है यह और a की value है यह वो यहां पर रख दी मैंने ठीक है अब इसको कर लेंदे solve ती हो जागा 5x plus 5 by 5x plus 5 by minus 5x plus 5 by equals to hundred यहां पर थोड़ी सी mistake और कर दी मैंने देखी क्या है यह दिया अपन को time काय में minute में ठीक है यह distance दिया अपन को meter और अपन से speed पूछिए kilometer पर आँ में तो पहले इस minute को करना पड़ेगा अपन को करना काय में आर्ज में तो करना पड़ेगा 60 से डिवाइड तो पूरे पर 60 डिवाइड कर दिया क्योंकि अपने पास क्या गया 5 by प्लस 5 by 10 by upon 6 is equals to 1 ठीक है और यहां से y equals to क्या जागा 6 upon 10 जिसको अपन और क्या लिख सकते है 0.6 उनसे option में 4 option में यह काय में क्लूमी तप रवर में यह कैं